दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल IND Hindi tech में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि aadhaar card में अपना नाम कैसे सुधार सकते हैं। Aadhaar card के ऊपर अगर आपका नाम गड़बड़ है तो उसे आप ऑनलाइन सुधार सकेंगे। इस वीडियो में डिटेल के साथ बताएंगे, आप वीडियो के अंत तक बने रहे। सबसे पहले आपको uidai.gov.in official website पर चले आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर होम स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से दिखेंगे। आपको स्लाइड करते हुए नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट डेमोग्राफिक डाटा, तो इस वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर Aadhaar self service update portal पर लेकर जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर में आपको दिखाया गया है कि आप यहाँ से name, date of birth, gender, address और लैंग्वेज को ऑनलाइन सुधार सकते हैं। तो नीचे में यहाँ पर ऑप्शंस मिल रहा है प्रोसीड टू अपडेट आधार, यानी कि aadhaar card को अपडेट करने के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ पर अपडेट को चेक करने के लिए स्टेटस जो है वो चेक करने के लिए क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट का लिस्ट है जो कि आप देख लीजिए, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, जिसमें यहाँ पर जो है पासपोर्ट हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये सारा कुछ बता दिया गया है। उसके बाद एड्रेस प्रूफ के रूप में आप देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ के रूप में आपको क्या लगेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद रिलेशन, अगर नाम पिता का नाम बदलना है तो वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए कि क्या कुछ यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर इसमें से कुछ भी है तो काम चल जाएगा। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो काम चल जाएगा, वोटर आईडी है तो काम चल जाएगा, ड्राइविंग लाइसेंस है तो काम चल जाएगा, नहीं तो बैंक का एटीएम भी है, पासबुक भी है तो वो काम चल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग क्या करो कि प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर आपको 12 डिजिट आधार नंबर डालनी है और इसके नीचे आपको कैप्चा नजर आएंगे तो कैप्चा कोड आपको यहाँ पर दर्ज कर देनी है। अपना आधार नंबर और कैप्चा डालने के बाद सेंड OTP button पर आपको क्लिक करना रहेगा। सेंड OTP button पर क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल नंबर जो आपके aadhaar card से रजिस्टर्ड होगा उस पर एक OTP जाएगा 6 डिजिट का, तो आपको यहां पर OTP दर्ज करना रहेगा। हम थोड़ा सा इंतजार करते हैं, OTP अभी तक हमारे मोबाइल नंबर पर नहीं मिल पाया है। तो हमने यहाँ पर OTP डाला, उसके बाद लॉगिन बटन पर क्लिक करते हैं। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट डेमोग्राफिक डाटा, तो यहाँ पर अपडेट डेमोग्राफिक डाटा के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है कि आप इसमें से क्या अपडेट करना चाहते हैं। आप एक बात का यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आप अपना नाम जो है लाइफ टाइम में 2 बार ही अपडेट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ मात्र एक बार अपडेट कर सकते हैं, जेंडर जो है एक बार आप अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद एड्रेस जितना बार चाहे उतना बार तो अपडेट कर ही सकते हैं और मोबाइल नंबर अभी ऑनलाइन अपडेट नहीं होता है।
तो यहाँ पर आप करो क्या कि name के ऊपर टिक आउट करो, उसके बाद प्रोसीड करो। name अपडेट करनी है तो, नहीं तो इसके साथ जेंडर वगैरह भी अपडेट करना है तो उस पर भी टिक आउट कर सकते हैं। एक ही पेमेंट में सारा अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर name गड़बड़ है तो name के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि आप जो है नाम को दो बार ही लाइफ टाइम में चेंज कर सकते हो, ये सारा कुछ आप रीड कर लेना। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। प्रोसीड वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो करंट नाम रहता है वो आपका बता दिया जाता है। जैसे हमारा नाम गौतम है तो यहाँ पर गौतम कुमार बता दिया गया है। उसके बाद अगर कोई नया नाम यहाँ पर डालना चाहते हैं या फिर इसमें कुछ गड़बड़ी है तो आप यहाँ पर सुधार कर सकते हैं। सुधार के लिए आपको यहाँ पर एक तरफ इंग्लिश में लिखना होता है। यहाँ पर अपना नाम जो है इंग्लिश में लिखिए, ऑटोमेटिक ये हिंदी में आ जाएगा। अगर हिंदी में सही से ट्रांसलेट नहीं होता है तो गूगल इनपुट का सहारा ले सकते हैं, गूगल ट्रांसलेट का सहारा ले सकते हैं। नाम बदलने के लिए यहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के रूप में PAN card, voter ID card, driving licence, इसमें से कुछ भी आप दे सकते हैं। तो आपके पास पैन कार्ड है तो सिंपल से पैन कार्ड के ऊपर टिक कर दीजिए। टिक करने के बाद यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे और अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करने के बाद प्रीव्यू की ऑप्शंस नीचे में दिखाई गई है, प्रीव्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। इमेज अपलोड कर दिया है, उसके बाद प्रीव्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। प्रीव्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद लोडिंग ले रहा है, जो कि आप देख सकते हैं। थोड़ा सा हम इंतजार कर लेते हैं। अब यहाँ पर पूरा प्रीव्यू दिखाया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर पूरा प्रीव्यू दिखाया गया है। हमें अब यहाँ पर कैप्चा डालना है और कैप्चा डालने के बाद, सॉरी यहाँ पर बैक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर कैप्चा डालनी है, जो कि आप देख लीजिए वेरिफिकेशन कैप्चा यहाँ पर डालनी है और उसके बाद यहाँ पर OTP डालना है, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना है और मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पर जब क्लिक करोगे तो ये आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट पेज पर, जहाँ पर आपको अपना जो है जो भी अगर आप कार्ड से पेमेंट करना चाहती हैं तो कार्ड इन्फॉर्मेशन डालिए, नेट बैंकिंग से तो नेट बैंकिंग, जिस माध्यम से भी आप पेमेंट करना चाहती हैं उस माध्यम से आप पेमेंट करिए और पेमेंट करने के बाद फाइनल सबमिट कर दीजिए। आपको एक ट्रैकिंग नंबर मिल जाएगा, उससे आप ट्रैक कर पाओगे और 3 से 4 दिन में आपके aadhaar card के ऊपर नाम सुधार दिया जाएगा। तो इस वीडियो में हमने आपको डिटेल में बता दिया है, हमें अपना नाम aadhaar card के ऊपर नहीं सुधारना है, इसलिए हम इसके आगे जो है पेमेंट करके नहीं दिखाएंगे। तो आप जो है इसके आगे कर लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। जो भी यहाँ तक के प्रोसेस था वो मैंने आपको बता दिया। आधार स्टेटस को चेक करने के लिए जो आप अपडेट करते हैं उसे चेक करने के लिए आपको यहाँ पर आना होगा, जो कि मैं आपको बता देता हूँ। होम स्क्रीन पर आप आइए और यहाँ पर अपडेट आधार की ऑप्शंस में चेक ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट नजर आएंगे, तो चेक ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डालिए, फिर कैप्चा डालिए और सेंड OTP button पर क्लिक करिए, OTP डालिए और यहाँ पर स्टेटस चेक पर क्लिक करिए, आपका स्टेटस यहाँ पर बता देगा। इस प्रकार से आप जो है काफ़ी आसानी से aadhaar card में करेक्शन कर सकते हैं, नाम अपडेट कर सकते हैं, नाम करेक्शन कर सकते हैं।
तो उम्मीद करेंगे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। कोई सवाल होता है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।